अस्सलामुअलैकुम, welcome back to my vlog. कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को जल्दी जल्दी से सब्सक्राइब कर दें ताकि आगे आने वाली अच्छी अच्छी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आप मेरे साथ बने रहें, मेरी फैमिली का हिस्सा बने, मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बने। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का vlog. आज के vlog में मैंने दो वीकेंड्स अपने शेयर किए हैं कि वीकेंड पे हमने क्या किया, हम कहाँ गए, क्या कुकिंग की, थोड़ी मोड़ी चीज़ें आपके साथ शेयर की हैं। वैसे सारी चीज़ें तो शेयर करने बैठेंगे अगर तो वीडियो तो बहुत लंबी हो जाएगी, तो थोड़ी बहुत चीज़ें मैंने शेयर की हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये मैं यहाँ पर बना रही हूँ पफ पेस्ट्री। तो पफ पेस्ट्री मेरे पास थोड़ी सी पड़ी हुई थी। एक्चुअली क्या है ना, हमें कहीं बाहर जाना था किसी काम से, तो अगर हमें ऐसा होता है कि कभी कहीं बाहर जाना हो और ज़्यादा टाइम लगने वाला हो तो हम मतलब मैं ऐसे करती हूँ कि मैं घर से ही कुछ भी स्नैक्स वगैरह कुछ थोड़ा मोड़ा बनाकर कैरी कर लेती हूँ, ताकि मतलब बाहर का खाने से हम बचे थोड़ा। तो वैसे तो बाहर का खाना हो ही जाता है, तो लेकिन फिर भी मैं पूरी कोशिश करती हूँ कि मैं थोड़ा बहुत अपने घर से बनाकर लेकर जाऊँ। तो ये हम चले गए थे बाहर। बाहर से आने के बाद काम वगैरह हमारा हो गया था, थोड़ा टाइम लग गया था, तो आने के बाद शाम हो गई थी। तो हस्बैंड, आज हस्बैंड मुझे कह रहे थे कि मैं फ़िश एक्चुअली हमने लेकर आई थी, तो फिर हस्बैंड मुझे कह रहे थे कि आज मैं तुम्हें अपने हाथ की fish curry बनाकर खिलाता हूँ। एक्चुअली क्या है कि हस्बैंड यहाँ पर uk में एक साल रह चुके हैं पहले भी, तो वो कुकिंग तब अपने हाथों से करते थे, यहाँ पर उन्हें ही करनी होती थी। तो ये जो रेसिपी है ये उन्होंने तब सीखी थी। उनके साथ उनके रूम में रहते थे, उनके कलीग थे ऑफिस के, तो वो बनाया करते थे, उनसे इन्होंने सीखी थी। और बहुत अच्छी, ये हमेशा बोलते थे मुझे इंडिया में कि मैं कभी fish curry बना के खिलाऊंगा, fish curry बना के खिलाऊंगा, लेकिन कभी ऐसा मौका नहीं आया कि ये वहाँ पर बनाकर खिलाएं। तो आज उन्होंने बोला कि चलो आज मैं बनाकर खिलाता हूँ। तो ये वही रेडी कर रहे हैं और बहुत क्विक बनती है, बहुत थोड़ी चीज़ों के साथ बनती है, लेकिन बहुत टेस्टी होती है। एक्चुअली क्या है ना, जो सी फूड की जो रेसिपी है, जैसे करी है, वो मुझे साउथ इंडियन फ्लेवर में बहुत ज़्यादा पसंद है, हम दोनों को ही, मेरे हस्बैंड को भी और मुझे भी। तो ये एकदम एक्चुअल वैसा ही टेस्ट आया था और आप भी ज़रूर ट्राई करें, बहुत क्विक बनती है और बहुत टेस्टी बनती है। तो मैं आपको जल्दी जल्दी यहाँ पर बताती हूँ कि ये बनती कैसे है। सबसे पहले हस्बैंड ने ऑयल गरम किया था, उसमें कड़ी पत्ता डाला था, राई डाली थी और ज़ीरा डाला था। उसके बाद लहसुन डाल दिया था थोड़ा सा चॉप कर कर। उसके बाद कांदा और टमाटर, प्याज और टमाटर, ये दोनों चीज़ें डाल दी थी और इसे अच्छी तरीके से गला लिया था। और आपने मेरे हाथ ये जो है ये कोकोनट मिल्क है, ये हमने आधा टिन डाल दिया था उसके बाद। और आधा टिन डालने के बाद इसमें हल्का हल्का सा बॉईल आने लगा, तो हमने इसमें पानी ऐड कर दिया कि हमें ग्रेवी कितनी चाहिए।
तो इसी के कोकोनट मिल्क के बेस पर ही इसकी ग्रेवी बनेगी। तो अच्छा मतलब क्वांटिटी में डालना है इसमें। हमने इसमें करीब करीब आधा टिन डाल दिया था और पानी जितना हमें ग्रेवी चाहिए उतना ऐड करें और उसके बाद मसाले इसमें ऐड कर देंगे। इसमें कोई मसाला भूनने की, ये सब करने की ज़रूरत नहीं है। इसमें सिर्फ जो प्याज और टमाटर हमने स्टार्ट में डाला वो अच्छी तरीके से गला लेना है बस। उसके अलावा कोई चीज़ इसमें भूनने वाली नहीं डलेगी। तो ग्रेवी जब हमने पानी ऐड कर दिया तो उसमें उसमें हमने ऐड किया है नमक और रेड चिली पाउडर और हल्दी पाउडर। इतनी चीज़ें इसमें ऐड कर दी है हमने और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। अब जब इसमें हल्का हल्का सा बॉईल आने लग जाए तो मैंने इसमें दो ग्रीन चिलीज़ ऐड कर दी है। वैसे इसमें हस्बैंड नहीं करते थे, लेकिन थोड़ा सा स्पाइसी करने के लिए मैंने दो ग्रीन चिलीज़ अपनी तरफ से ऐड कर दी थी इसके अंदर स्लिट करके, बीच में थोड़ा सा जैसे चीरा लगाकर। उसके बाद हम इसमें स्लोली स्लोली सारी फ़िश डाल देंगे और फ़िश को बिल्कुल हल्के हाथ से हिलाना है, नहीं तो फ़िश बिल्कुल टूट जाएगी। तो पहले मेरे हस्बैंड ऐसे इससे चमचे से हिला रहे थे तो मैंने उन्हें बोला कि आप एक काम करें, ये जो कढ़ाई है इससे थोड़ा सा ऐसे हाथ से पकड़ के हिलाएं, नहीं तो फ़िश टूट जाएगी। और जब इसमें बॉईल आने लगा तो इसे ढककर हमने रख दिया था। दैट्स इट, ये रेडी है, बहुत ही क्विक रेडी। मुझे तो ऐसा लग रहा था यार हम तो भूनते हैं मसाला ये वो करते हैं और इतना टाइम लग जाता है और ये इतनी जल्दी रेडी हो गई। आप देख सकते हैं बहुत टेस्टी बनी थी। आप लोग भी ज़रूर ट्राई करें, बहुत अच्छी लगती है। और इसे राइस के साथ इंजॉय करें, इसका रोटी के साथ मज़ा नहीं आता, ये बॉइल्ड राइस के साथ अच्छी लगती है। इसके बाद हमारा खाना वगैरह हो गया था, ये दोपहर का खाना हमने खा लिया था। अब शाम में हम बाहर चले गए थे। यार यहाँ पर वीकेंड पे ना घर पे नहीं बैठा जाता, एक्चुअली क्या है पूरा हफ्ता घर पर बैठो और स्कूल ये वो सब वो करो, तो थोड़ा सा वीकेंड पे तो बाहर निकलना बनता है। और देखिए ये है दूसरा वीकेंड और संडे की सुबह थी और संडे की सुबह उठकर जो मैंने बाहर देखा है तो मतलब मेरी तो वैसे भी लाइफ की पहली स्नोफॉल थी, मैंने तो इंडिया में भी नहीं देखी कभी। तो इतना अच्छा लगा मुझे, मैं इतना खुश हुई, इतना खुश हुई। और एक दो चीज़ें नहीं थी मेरे घर पे तो ऐसे तो मैं टाल भी देती, लेकिन मैंने स्नोफॉल जैसे ही देखी तो मैं मैंने बोला अब तो बाहर जाना बनता है। और मैंने उठाई घर की चाबी और हो गई रेडी बाहर जाने के लिए कि भाई भले स्नोफॉल हो, कितना भी ठंडा हो, मैं तो बाहर जाऊंगी। और यही हाल मेरी बेटी का भी था, यही एक्साइटमेंट में थी वो भी, तो वो भी मेरे पीछे लग गई कि मम्मा मुझे भी चलना है, तो मैं उसे भी ले गई। हम लोग गए, हमने बहुत इन्जॉय किया रास्ते में स्नोफॉल को।
और चीज़ें लेकर आएँ बिल्कुल जाकर। तो ये तो मेरी ज़िंदगी की पहली स्नोफॉल थी तो मैंने तो भाई बहुत इन्जॉय की और किसने किसने इन्जॉय की वो मुझे बताइएगा। और ये था दूसरा वीकेंड तो दूसरे वीकेंड पे भी हम बाहर चले गए थे तो ठंड इसके बाद काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई थी, बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी तो बिल्कुल पैक होके जाना पड़ रहा था, लेकिन बाहर जाना तो बनता है भाई, हम तो जाते हैं बाहर। तो हम लोग सिटी सेंटर चले गए थे और ना जैसे जैसे क्रिसमस का टाइम नज़दीक आ रहा था ना तो यहाँ पर लाइटिंग्स वगैरह बहुत बढ़ती जा रही हैं और इतना अच्छा लगता है, इतना खूबसूरत लग रहा था सब कुछ देखने में। और ये झूला, ये राइड तो मुझे देखकर चक्कर आ रहे थे, पता नहीं इस पे लोग कैसे बैठे थे। अभी आप आगे चल के देखिएगा इसमें कैसे चीखे मार रहे हैं लोग। तो एक्चुअली जो ये वीकेंड था ना, ये मेरे हस्बैंड के जो कलीग्स हैं ऑफिस के, इनकी फैमिलीज़ के साथ हमारा बाहर डिनर का प्लान था। हम जब से यूके आए थे तो प्लान तो हो ही रहा था, एक फैमिली से तो हम मिल चुके थे, लेकिन और भी फैमिलीज़ यहाँ पर थी तो उनसे भी मिलना था। तो यही प्लान मतलब यही डिसाइड हुआ कि हम बाहर मिलते हैं और सारे लोगों का मिलना भी हो जाएगा। और जैसे मेरी बेटी है प्यारी सी, तो इनके भी बहुत प्यारे प्यारे बच्चे थे, तो हम लोग मिले और काफ़ी अच्छा टाइम, ये, ये तो मैंने थोड़ा सा शूट किया है बिल्कुल, और काफ़ी अच्छा टाइम हमने स्पेंड किया। बहुत सारी बातें की, उनकी जो कलीग्स की वाइफ्स थी वो भी बहुत अच्छी थी और ऐसा नहीं लग रहा था कि हम लोग फर्स्ट टाइम मिल रहे हैं, सारे मतलब इंडियन ही थे, तो हम लोग बहुत अच्छी और थे तो सभी यहाँ पर नए नए आए हैं, तो सब अपने अपने एक्सपीरियंस भी अपने हमारे साथ शेयर कर रहे थे, हमने भी अपने एक्सपीरियंसेस उनके साथ शेयर करे और बहुत अच्छा लगा। टाइम कहाँ निकल गया और पूरी इवनिंग कहाँ निकल गई हमें पता ही नहीं चला। तो ये थोड़े से खाने के मैंने क्लिप्स लिए हुए हैं कि वहाँ पर वहाँ पर एक्चुअली बुफे डिनर था, तो मैंने ये थोड़े थोड़े से क्लिप्स लिए कि वहाँ पे क्या क्या था, और डिटेल में तो नहीं ले ले पाई क्योंकि वीकेंड था तो वहाँ पर भी काफ़ी रश था। तो ये थोड़े से मैंने कुछ क्लिप्स ले लिए हैं, आप लोग इंजॉय करें इसे।
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And
तो यहाँ हमारा डिनर सबका हो चुका था और डिनर के बाद हम लोगों ने डिसाइड किया कि थोड़ा सा सिटी सेंटर पे वॉक करते हुए चलते हैं। और सिटी सेंटर पे ना आइस स्केटिंग का एक एक जगह है जहाँ पर आइस स्केटिंग होती है। तो वहाँ हम चले गए थे देखने के लिए कि कैसे होता है। तो ये भी देखने में बड़ा मज़ा आ रहा था। आ, सब बहुत इंजॉय कर रहे थे इसे। तो हम भी यहाँ पर इंशाल्लाह फ्यूचर में जाएंगे और इंजॉय करेंगे। तो चलिए आज के vlog में बस इतना ही। आपको कैसा लगा ये vlog मेरे साथ ज़रूर शेयर करें और मिलते हैं एक नए vlog में। अल्लाह हाफिज़।